विद्यार्थियो आजे आपने भुलोवानुँछे जेप्टनावर बारनुँछे अगत्योनों सवाल जे विद्यार्थियोने मुझकेली माँ मुख्तो सवाल के जेनू नाम छे मनुष्यनू पाचनतंत्रा तमने बे रित्य सवाल बोल माँ पूछाय शेके पैया तमारक माँ मनुष्यनू पाचनतंत्र वर्णवो अने बिजो सवाल पाचननी क्रिया वेदी समझो जारे पड़ा बनने सवाल पूछाय त्यारे कन्फूजन माने आवानू बदूज नहीं लखवानू काराण के तमारे पेपर ना अढवाग शवाल के पाचन नड़ी तमें आकूरति म JAKE को ओ छोगे अमलोक नाम नीड़ाशन में बल्लitज़ण में बल्लू परिशन में आप लिरेसी influenced अदर्षाव है जहीं पर बल्लेड़ाइसी नाम नीड़ देशन करेच्ँ लाज है अने सहयक पाचक ग्रन्थी आप बंडेनु मिश्रन थेए आपनु बंडेशन मनुशनु पाचनतंत्र सव प्रथम आपने शरुवात करश्यू मूख माथी वो तुमने बेए वरणन करू छो ने छलने पची कई दिसके पाई कई रिते अलग करीश्यू पेलो जे टोपिक छे नाम चे मूख पाचनतंत्र ने शरुवात आपना मूख थी थाए छे तो सव थी पेला तो जोई है कि आपने खोराक के विरते ग्रहन करीए छे अमुख जे प्राणियों होए इकोई पन बिजासा जीवना संपर्क मां रहिने पोस्चन मेडवे छे अने लिली वनस्पती छे इए खोराकनू संसलेशन करे छे परंतु मूख द्वारा आपने खोराकने शरीर मां ग्रहन करीए छे आथनी मदद वडे तो आथनी मदद थी खोराकनो टुकड़ आपने मूख मां मुकिये छे मूख नी अंदर आवेला होए दाथ जीब अने लाळ ग्रंथी याद राक जो विद्यार थी हो आज लाळ ग्रंथी छे यहनों समावेश आपने सहायक पाचक ग्रंथी मां करवालो छे दाथ तो दाथ के मां आवेला होए छे केल्शम फोस्पेट ना बनेला चे नू बाहर मजबूत दाथ होए चे दाथ ना अमुक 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 प्रकार होए छे उद्यान दाथ कापवा चीर्वा जढ़वा भरडवा नू कारिये करें सूथी पैला आगर्णा छे रे झे खोराक ने कापवा नू काम करें पछीन जे विदाथ चे एन राक्सी दाथ कएशू जे खोराक ने चीर्वानों काम करें मुदु चिब। आ जीब एक सनायू महिए रत नाचे। यह जीब दिवारा बे कारिया थाएचे। जेह ना थी खोराक वलोह आए। वलो हुआ थी काय कारिया थाए तो पेलू कारिया के बाई जीब थी खोराक दातनी वच्चे आवे जेना कारणे सरलता थी दड़ी शकाए औने जीबनू बिजुकारिया लाळ रस भेळवानों छे चे लाळ ग्रंथी माथी निकले चे तो आपने जो ये लाळ रसू छे तो आ आ उट्सेचक MLS सूं करे तो आपने पेला जोयू के बाई उट्सेचक द्वारा जटिल स्वरूपनों खोराक सरल स्वरूपमा रूपांतर करे चे उट्सेचक MLS जे लाळ ग्रंथी माँ आवेलो चे जेना कारिया स्टार्च नूं महाल टोज मां रूपांतर करे चे एक मग पाचन के चे तो पाचन नी शरूपमा रूपांतर माल टोज मां थाए एक मार्क नो सवाल पड़े ओंपुछ है कि पाचन नी शरूपमा थी थाए त्यार बाद पोचो खोराक के जे दबाये लोचे जीबने दातनी मदद बड़े अर्धगन वस्तामा मूख माथी थाईने अन्नली मा प्रवेशे छे अन्नली एक नली का मेरितना छे के जेना द्वारा खोराक मूख माथी सिधोज के आगड़ावे छे जठर मा तो बिजो पाड़ छे के जेनू नाम छे जठर जठर के आगड़ावे लू है तो अपना शरीर मा पाचन तंत्र मा डाबी बाजु है याद राख जो तमारी जमनी बाजु ए आकृतिनी डाबी बाजु अपना शरीर मा डाबी बाजु है अंग्रेजी मुलाक्षर जे आकार नू अवियो उछे के जठर त्रण नलिका में ग्रंथियो धरहावे छे कई-कई-कई-कई-मन्द हाइड्रोक्लोरिक एसीड उचसे चक पैपसीन अन्ने त्रीजु जेनू नाम छे स्लेश्म अत्रण नू कारिया सुच्छे त्रेके मन्द हाइड्रोक्लोरिक एसीड आपना शरीर मा जेवो खोराक अन्ननले मारफते जठर मा आवे त्रण तज हाइड्रोक्लोरिक एसीड नो स्त्राव थाए चेना थी बेकारिया थाए पहलो खोराक नो माध्यम एसीडिक बने अन्ने बिजु कारिया बेक्टेरिया नो नाश थाए मन्द हाइड्रोक्लोरिक एसीड ना बेकारिया थाए पहलो खोराक नो माध्यम एसीडिक बने बिजु बेक्टेरिया नो नाश करेए जारे पन 술याम असिडिक निस्चाहँ निश्प्रीय और रुपांतर सप्रीय और अन्य और तेव प्रियॆम नमाँ संधाइ प्रोटेननोई पाचन शरुआत फियाइ तो अगैगे, जठ्थर माँ फिये भोराक नूँपाचन पूछ है तो मुख माथी रोटीन आप पूछ है तो जवाब लखमानो आज सलेश मा जू एक स्तुमभीय अधिछत श्राव रक्षन आपय कोने रक्षन आपया घरी किसिनए स्तुम्हाव थाए तो द्युटै जाए तो बद्धु जाए सिराफा पाचन दंत्र मां फेलाई जे उना था अटला माटे संभिय दिछ जावेला होई के जे सठर नी अंदर नी बाजवाई लेकर किनार नी बाजवाई अवे पच्छीनो जे खोराक अछे जे अर्धपाती तो छे प्रवाही अवस्ता माविग्यों छे ई खोराक आयू आकार नाविए अविग्यों यू आकार नो अवियो जेने के ना नामे उलखवा मावे छे पकवाशे नामे तो त्री जो टॉपिक आपड़ा जोई आज नो के जेनू नाम चे पकवाशे आपकवाशाई सुझे तो पकवाशाई एक नलिका में यू आकारनों अभियो छे के जहेमा सामान्य पीत नड़ी मार्फते बेस्त्राव आवे छे पेलों स्त्राव यक्रूत माथी आवे छे अने विजो स्वादू पिंड माथी आवे छे इतले के सहायक पाचक ग्रंथियों ना बेस्त्राव यक्रूत अने स्वादू पिंड अबन्नेस्त्राव पकवाशाई नामना अव्यों मा भेगा थाई छे तो जो ये यक्रूत माथी सुमणा छे अने स्वादू पिंड माथी सुमणा छे यक्रूत के जे आपना पाजनित्रनों सवथी मोटो अवियो छे यक्रूत के जे पीत नों अस्त्राव करे पीत नों पीत मां बे बस्तु आवेली होएं के जेनू नाम छे पीत रस अने पीत ख्षार पीत रस ने पीत ख्षार आप पीत रस नू कार्य सुचे तो पीत रस खोराक ने आलकलाइन बनाव है आलकलाइन इतले बेजिक जे एसिरिक खोराक छे एने डिटस्त करवा माटे यक्रूत माथी पीत नों अस्त्राव थाई अने येमा पनावेलू पीत रस जे खोराक ने आलकलाइन बनावे त्री जू के जे पीत क्षार सूं करे तो के पीत क्षार चर्बी ना मोटा अखटको होई छे जेमा ना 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 गोलकोबाा रुपां तर करे तुकमा चर्बी नू पाचं जे छे ए पक्वाा क्रृत पीट क्षार्ष्यृ मा वे लुए पीत मा पीत नो स्त्राव कोण करे यकुरू तो आवब स्वाल्त तमारे याद्राखवाना छे आजे पीत छे जिनो संग्र जे कोथली मा वोय उनुगा पाशे तो पाशए पिता शय नाम नी कोथली मा थाए चे अवे बात तेवी स्वादू पेंड आज स्वादू रस्नों स्त्राव करे आज स्वादू रस्नों धरावे चे तो कि एपन त्रो उत्से चको धरावे चे कईया कईया मलेज ट्रिपसिन अने लाइपेज कोण शेलू स्वादू रस्नों पाचन करे याज रग जो स्वादू रस्मा आवे लो उचसे चक एमलेज चे स्टार्च नू पाचन करे ट्रिपसिन जे चे प्रोटीन नू पाचन करे लाइपेज जे चे चर्बी नू पाचन करे त्यार बाद हजीपण खोराक संपूर्ण पाचन थयो नथी संपूर्ण पाचन आपकवाशे माथी आवशे डायरेक नाना अतरडा माँ मोटा पगना विद्ध्यार थी वह उसमेत्ता होई चे पकवाशे डायरेक मोटा आतरडा माँ खोले कुटी वाचे पकवाशे जशे नाना अतरडा माँ तो त्रीजी मुद्दू एनी पचिनो के जेनू नाम छे नानू आतरडउ अवे सवथी पेला तमने एम पूचाय के सवथी मोटो अवियो कईChat पाचन तुनत्रनों सवथी मोटो होवियो तो यक्रूत सवथी लाम्बो होवियो तो एनू नाम आप्षू नानू आतडू कारण उक्तवईना व्यक्ति माटे नानू आतडू 6.5 मीटर होई जो शाका हारी होई एटले के 3 हारी के जे वनस्पति नोखो रागतरी के उप्योग करे तो एनू नानू आतडू लाम्बू होई छे परन्तू जो मासा हारी होई एनू नानू आतडू लाम्बू नानू तो पड़ नहीं कहिशे के तूकू कहिशे कारण के प्रोटीन पच्छी आपने जाणिया जे के वनस्पति नी कोष दिवाल सेलिलोज दिवनेली होई सेलिलोज माथी पोष मेलवा माटे शाका हारीने वधू समय लागे आथी एनू नानू आतडू लाम्बू होई परन्तू मासा हारीने सिद्धूज प्रोटीन मलतू हो आथी एन नानू आतडू तूकू होई नाना आतडानी दिवाल आंत्ररस्नो श्त्राव करे छे अने त्या अगर खोराकनू सम्पूर्ण पाचन थाई छे आयाद रागजो तमने पूछाए के सम्पूर्ण पाचन क्या थाई छे खोराकनू सम्पूर्ण पाचन आंत्ररस्न मा थाई छे अने आहाँ सम्पूर्ण पाचन केवी हीते थाई छे तो जोई ए स्टार्च के जे जटिल स्वरूप ग्लुकोज केई शूँ स्टार्च के जेने आपड़े ग्लुकोज मा रूपान्तर करीनाख छो एलिके जटिल स्वरूप नूँ स्वरूप मा रूपान्तर है प्रोटीन नूँ रूपान्तर एमीनो एसीड मा चर्बी नू रुपांतर फेटी एसीड के ग्लिस्रोल मां या द्रग जो स्टार्च एजटिल सुरूप छे जहनू स्रल सुरूप मां रुपांतर से शे ग्लुकोस द्वारा अपने आने कार्बो हाइड्रेट प्राव कांशक्त कार्बनिक सहीं हो जनों होए संपुरुन पाचन थे यू स्टार्च वूपांतर ब्लुकोस मां थे यू प्रोटीन नू एमिनो एसीड मां चर्बी नू फेटी एसीके ग्लिस्रोल मां तो आ संपुरुन पाचित खोराक अना ना आंग नी जूडा प्रबर्दो छे पाचित खोराक ने सिधूज रुधिर मां भेखेड़व है तो रुधीर द्वारा इखोराक नूँ सोशन थाई और दरेक अंगो सुधी पोचण वामा आवे और दरेक अंगो मा कोशिय सुषन नितक्रिया द्वारा दरेक सजी अंग ने पोचण मा थी अचले के उड़ जा मला छे काला के आपणे जानिया ची के स्वसंथी सुमल चे तो नथी के जे अपाचित खोराक छे आने जेनू सोशन थाई दरेको बांडने शेंघावे खी अच्वारा दरेकित अग्रावें थादवा जानिया तो न होग न भंचन अध्याक है तुमने यहां प्रेश्न यह थाए, कि सर्मोटू आतडू 1.5 मीटर, 9.6.5 मीटर, मोटू आतडू नी पहळाए वधारे होए छे, 9 आतडू शांकडू होए, ज़्याटला बाटे 9.5 नामेगो, नमेगो, मोटू आतडू, अ पाचित, और असोशित खुराक जारे मोटा आतड परणा माथी प्रसार थाए त्यारे पाणी अने वधाराना पोशक द्रवियों के जेनु अजी सोशन नथी थेए यू एनु पुनह सोशन थाशे अन्ने हवे खोराक महदन्षे लेकि मोटा भागे घंसोरूप ये शे घंसोरूप नो खोराक के जेने आपने मलना नामे अन्ने मल चिद्र मरफते अपाचित अशोशित खोराक घंसोरूप शरीडनी बाठ अथेगी आपने पाचन तंत्र हवे तमने जे सवाल पूछाई छे के बाई पाचन तंत्र समझाओ औरने पाचन तंत्र केवी रिते काम करेशे लेकिए तमने पाचन क्रिया विधी छाए छे पीतामे लोख तोवुत पाचन तंत्र आम विए न अभीर विछेस रखत हुचेरों पाचन क्रियाव तो आज है आपने मुनेशन नूं पाचन जंद्र ठेंक